हालांकि इस मुद्दे पर वीडियो बनाने का समय नहीं होना चाहिए, मैं मेरा मन भी था, लेकिन लगातार कुछ ऐसे स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस आ रहे हैं जो थोड़ा सा बाहर हैं यूपी के, जिन्हें आना भी है, जिन्हें अपनी बुकिंग भी करानी है, जिन्हें अपनी तैयारी भी करनी है, और यहाँ के रहने वाले भी स्टूडेंट्स जिनके मन में कुछ दुविधाएं हैं छात्रों मन में, उनके लिए लगातार ऐसी सूचनाएं मिल रही थी। तो इस मुद्दे पर मैंने वीडियो बनाना उचित समझा। जो जानकारी मुझे मिल रही है उसके आधार पर मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। उससे पहले आप चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर लीजिए। लेकिन लगातार जो वीडियो आ रहे हैं यहाँ पर घटना चक्र के पड़े हैं और भी यूपी का आने वाला जो भी आप देख रहे हैं उनको रटते रहिए। आप UPPCS pre के लिए बहुत कुछ कर जाएंगे और जल्द ही हो सकता है आज शाम को या कल से एक रणनीति वाला बेहतरीन वीडियो बताऊंगा जिसमें आप मात्र आपको अब बचे हुए समय क्या क्या करना है। खैर वो बात की बात है। सबसे बड़ी बात यह है कि PCS का जो प्री है वो 14 मई को होगा या नहीं होगा, और अगर होगा नहीं होगा तो एग्ज़ाम डेट क्या होगी, या नहीं होगा तो नई एग्ज़ाम डेट क्या होगी, या फिर होगा तो बार बार अफवाहें क्यों फैल रही हैं। इन सब मुद्दों को अगर हम लोग क्लियर करके देखें तो हम ये देख पाएंगे कि कुछ दो तीन बातें हैं जो हमें यहाँ पर देखने वाली बात है। एक तो अभी लखनऊ में लोक सेवा आयोग की बैठक चल रही है, सभी राज्यों के लोक सेवा आयोग के वहाँ पर मेंबर्स आए हुए हैं और अध्यक्ष जी भी स्वयं वहाँ मौजूद हैं, इसलिए कोई निर्णय नहीं हो पा रहा है, क्योंकि जब तक वो अभी प्रयागराज नहीं पहुँचते हैं तब तक इस पर कुछ भी कहना असंभव है। हालांकि जो एग्ज़ाम एक टलुआ गैंग होता है, आपको पढ़ने ना देने वाला गैंग होता है, वो हर बार सक्रिय हो जाता है, हर बार एग्ज़ाम को टलवाता रहता है, तो आप उसके भरोसे में तो बिल्कुल आएंगे नहीं। ये अच्छी बात है कि आप मुझ पर थोड़ा बहुत भरोसा करते हैं, इसलिए आप में से बहुत से लोगों ने लिखा कि सर आप क्लियर कर दीजिए तो हम अपनी पढ़ाई कर पाए, इसलिए मुझे इस मुद्दे पर फिर से वीडियो बनाना पड़ा, नहीं तो मैंने सोचा था कि वीडियो नहीं बनाऊंगा। खैर अब मेन बात यह है कि चूँकि 13 को इलेक्शन है, काउंटिंग है सॉरी, और काउंटिंग में ड्यूटी सबकी लगती है, हम लोगों की भी लगी है। तो एक तो पूरा जो प्रशासनिक अमला होगा, आप ये मान के लिए बड़े बड़े शहरों में तो होते ही होते हैं भाई, 17 तो नगर निगम यूपी के हो गए, वहाँ पर भी काउंटिंग होगी और अन्य जगह भी होगी। तो अधिकांश जब प्रशासनिक अमला वहाँ मौजूद होगा तो सुबह 14 को इतनी बड़ी संख्या में पेपर कराना अपने आप में एक दुरूह कार्य रखता है, अगर आप भी सोच के देखें तो। खैर हाँ, प्रशासन क्या करता हो बात की बात, आयोग ने इस बात पूछा जरूर है प्रशासन से, क्योंकि आयोग की मंशा अपने एग्जाम को टालने की नहीं, बहुत अच्छी बात है कि आयोग अपने टाइम से एग्जाम कराना चाहता है, लेकिन पूछा जरूर है आयोग ने प्रशासन से, और प्रशासन क्या निर्णय देता है और क्या उसने कहा है वो बात की बात है। लेकिन अभी जो कंडीशन बन रही है उन कंडीशन में 14 मई को एग्ज़ाम हो पाना थोड़ा सा जटिल दिख रहा है, इसलिए मैं पूरी तरह आपसे नहीं कहूँगा, लेकिन फिर भी आप अपनी पढ़ाई को उसी ढंग से जारी रखें, क्योंकि अगर ये कह दिया जाएगा कि एग्ज़ाम नहीं होगा तो आप अपने आप को डिले कर लेंगे।
तो एग्ज़ाम, संभावित एग्ज़ाम उसी डेट को मान के चलिए। हाँ, अगर डेट की हम लोग कुछ बात कर सकें तो एक चार जून एक ऐसी डेट मिल रही है जो लगभग लगभग सुटेबल हो सकती है। कितनी? चार जून संभावित डेट, एक अभी स्पष्ट तो नहीं, लेकिन चार जून को संभावना ज़्यादा बनती दिख रही है। चार जून या ग्यारह जून, उसके पहले, चार जून के पहले नहीं, क्योंकि इक्कीस के आसपास वो मेंस लग रहा है उनका, यूपी वालों का ही है ना, PCS वालों का अट्ठाईस को यूपीएससी है, तो फिर वो पॉसिबल दिखता नहीं इतने जल्दी। फिर चार जून ही खाली डेट दिखती तो हो सकता है उसको कराया जाए। तो अभी भी आप ये मान के चलेंगे, मैं जो स्पष्ट कर दूं आपको कि 90% आप ये मान के चलें कि आपका एग्ज़ाम 14 मई को ही होगा, 90%। हाँ, 10% अभी आप ये मान के चल सकते हैं कि एग्ज़ाम शायद है कि 4 जून को चला जाए। तो एक बात जो मुझे सूचना मिली मैंने उस आधार पर जानकारी दी। अब आप इसके लिए क्लेम नहीं करेंगे सर आपने स्पष्ट नहीं किया, स्पष्ट तो अभी कोई नहीं कर सकता है, इवन आयोग को स्पष्ट अभी नहीं है, तो हम आप क्या करेंगे। दूसरी बात, आप अपनी पढ़ाई में जरा सी भी ढिलाई नहीं बरतेंगे, क्योंकि जरा सी ढिलाई आपके लिए गहरे समुद्र के खाते खोल सकती है। जरा सी लापरवाही आपका पूरा साल बर्बाद कर सकती है। जरा सा लापरवाही आपको सितंबर के मेन से और आने वाले इंटरव्यू से वंचित कर सकती है। जरा सा प्री की ढिलाई आपको 2024 के प्री की तैयारी को ले आ सकती है। तो इन सब मुद्दों को ध्यान में रखते हुए आप अपनी पढ़ाई उसी तरीके से 14 मई वाली ही करेंगे, और अगर ये समय मिल जाता है तो उसमें आप दुगने जोश से और जो पॉइंट और जो समय आप नहीं निकाल पा रहे थे उसके लिए अपने समय को जुटाएंगे, क्योंकि आप सफल होंगे और आप सफलतम बनेंगे, क्योंकि की भी मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती। चलती हुई चींटी सैकड़ों कोस चली जाती है, न चलता हुआ गरुड़ एक पग भी नहीं चल सकता। गच्छत पिपीलिकम योजनेन गच्छत, अगच्छतम पद में कम न गच्छत। तो आप धीरे धीरे करते रहेंगे तो आप मंजिल पास आएंगे। लेकिन अगर आप खड़े हो गए वहां पर, ठहर गए, तालाब के पानी की तरह सड़ जाएंगे। चलना ही जीवन, नदी चलती रहती है, उसका पानी स्वच्छ पवित्र होता है। और आपके अंदर वो विचार है, आपके अंदर वो क्षमता है कि आप चलते रहेंगे और अपने मंजिल को पास आएंगे। तो लगे रहिए, दृढ़ता के साथ, मजबूती के साथ जुड़े रहिए, और संभावना ये बन रही है कि हो सकता है कि आपका एग्जाम आगे बढ़ जाए, लेकिन अभी तक आयोग ने कोई भी ऑफिशियल या कोई ऑफिशियल सूचना नहीं है। तो अभी भी आप इसी बात को मान के पढ़ाई करें कि 14 मई को आपका एग्जाम होने जा रहा है, और अत्यधिक समय व्यर्थ मत करें। मेरे चैनल पर आप जितनी भी Current Affairs 2023 की प्लेलिस्ट बनी हुई है, जो आज का वीडियो है सो वाला घटना चक्र वाला, वो जरूर देखिए, जरूर से जरूर उस वीडियो को देखिए, ताकि आप उस वीडियो को देख करके निश्चित रूप से समझ पाएंगे हमें क्या क्या पढ़ना है। बाकी एक दो वीडियो अभी और आएंगे, यूपी का आएगा, और लगातार आपने डिमांड की है कि मिसलेनियस वीडियो वो भी मैं लाऊंगा, कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी दूंगा आपको ताकि आप बेहतर कर सकें। और आप सपोर्ट दिखा रहे हैं, ये अच्छी बात है। जुटे रहिए, लगे रहिए, बने रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।